प्रभात खबर डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।
पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के नतीजे थोड़ी देर में आना शुरू हो जाएंगे। सबसे तेज नतीजों के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। तेज नतीजे और विश्लेषण आप हमारी वेबसाइट प्रभात खबर डॉट कॉम पर जाकर पढ़ सकते हैं। आइए विस्तार से समझते हैं कि इन विधानसभा में जीत का गणित क्या है, जीत के लिए किस पार्टी को कितनी सीट लानी होगी। पंजाब, उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर में विधानसभा चुनाव के नतीजों पर पूरे देश की नज़र है। इन राज्यों के राजनीतिक भविष्य पर सबकी नज़र टिकी हुई है, क्योंकि इन राज्यों के चुनावी नतीजे साल 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव पर भी असर डालेंगे। इन राज्यों में सत्ता की चाबी जिसके हाथ लगेगी, लोकसभा चुनाव में उसकी राह थोड़ी आसान हो जाएगी। आइए समझते हैं पंजाब, उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर में विधानसभा की कितनी सीटें हैं और किसी भी दल को पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने के लिए कितनी सीटों की जरूरत होगी। सबसे पहले चलते हैं पंजाब। पंजाब में खूब राजनीतिक उठापटक रही। चुनाव से पहले भारी फेरबदल हुए। कांग्रेस, भारतीय जनता पार्टी सहित क्षेत्रीय पार्टियों में भी उथल-पुथल देखने को मिला। पंजाब में विधानसभा की 117 सीटें हैं। यहाँ बहुमत के लिए जरूरी है उनसठ का आंकड़ा। उत्तराखंड, पंजाब की तरह ही पिछले साल उत्तराखंड में भी काफी अस्थिरता देखने को मिली। सत्ताधारी पार्टी बीजेपी ने पिछले साल तीन मुख्यमंत्री बदले। यहाँ विधानसभा की 70 सीटें हैं और बहुमत का जादुई आंकड़ा है 36 का। गोवा, छोटा राज्य होने के बाद भी गोवा का चुनावी समीकरण बेहद दिलचस्प बन गया है। यहाँ बीते दो सालों के दौरान कई बड़े राजनीतिक उतार चढ़ाव देखने को मिले हैं। राज्य में विधानसभा की 40 सीटें हैं और यहाँ बहुमत का आंकड़ा है 21 का। मणिपुर, मणिपुर में विधानसभा की 60 सीटें हैं और यहाँ बहुमत के लिए 31 सीटें जीतना जरूरी है। पिछले चुनाव में सबसे ज्यादा 21 सीटें जीतकर बीजेपी ने एनपीएफ, एनपीपी और एलआईपी के साथ मिलकर गठबंधन की सरकार बनाई थी।
प्रभात खबर डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।